क्या सीमा हैदर जुट बोल नहीं है क्या एटियस की अब तक की हुई पूस्ताच में सीमा ने एटियस की टीम को बरगलाने की कोशिश की है जहां इनी सवालों का जवाब तराशने के लिए एटियस की टीमे जल्द ही लाइट डिटेक्टर टेस्ट और पॉलिग्राफ टेस्ट की ओर रूख कर सकती है इस वक्त हम सीमा हैदर के ठीक घर के बाहर है जहां पर आज दूसरा दिन सीमा हैदर को लेकर एटियस की टीमें यहां से रवाना हो चुकी है आज सुबह तक्रीबन साड़े आट बजें सीमा हैदर को पूस्ताच के लिए एटियस की टीमें यहां से लेकर गई है उनके साथ उसके दो बच्चों को भी ले कर गई है उसके साथ ही सचिन नाम का जो युबक जिसके घर में सीमा है था रह रह रही थी वो एक रात एक दिन पहले ही यानी सूमार की शाम को जब उसे पुस्ताच की गई थी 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 यूँस की ती चिर मार ने आगा की तैस साफ कर रही है । जिस पर अब तक परदा साफ नहीं हुआ था और यहीं है कि आज सीमा हैदर के घर के बाहर जो रोजारा भीड होती थी वो भीड नहीं दिखाई दे रही है को कि सीमा हैदर कई सवालों का जवाब उस तरीके से नहीं दे रही है जो यहाँ पर ATS की टीम है उससे पूछना चाहती है सीमा हैदर किस एजन्ड के मारपत नेपाल होते पुलासा नहीं किया है उसने वो सब कुछ पुलिस एजन्ड को अब तक बताया है जो सीमा हैदर चाहती थी उसके अलावा उसने कोई भी ऐसी चीज नहीं बताई जिसे एजन्ड जानना चाहती हैं किस एजन्ड ने उसे नेपाल के रास्ते भारत में दाखिल करवाय था और कौन लोग तो क्या वो एजेंट पाकिस्तानी था और पाकिस्तान में उसने किस तरह से पासपोर्ट की तयारे की थी ये सारी जान करें हम पर जुटाई जा रही है आप तस्वीरों में देखेंगे सीमा हैदर का ये घर है और इस घर में इस वक्त संदाडा फसरा हुआ है बहु बनाया था किसी ने अपनी भावी बनाया था लेकिन यहाँ पर अब सीमा हैदर पर सवाल खड़े हो रहे हैं कोकि एटियस की थीवे हमेशा उन मामलों में जाच पड़ताल करती है जो देश की सुरक्षा से जुड़े होते हैं और इसी वज़े से यूपी एटियस अब सुबा लगातार दूसरी बार पूस्टाज करने के लिए उन्हें एटियस दफ्तर के लिए लेकर गई है और आप देखेंगे यह हमार साथ सचीन के भाई है कितने बजी आई थी एटियस भाई में तो भाई ना मूप पता हो दी तो हां कितने बजी लेकर गई है पता कोई नहीं है कोई नहीं है और आपके पिताजी का है पता नहीं सचिन रात को घरा आया था पता नहीं यह लेकर गई है सीमा एदर को भी भाया मुझे पता नहीं है कुछ भी देखें सचीन के भाई हो आब हम जानते हैं आप थोब साब पॉन्फेंट में बताईए कि किकने तो आप से भी पूल्साज कर रहे हैं ना कुछ हुआ जिर सीिमा कितने बचे आई थी रात को पापा भी आ गए थे आपके और सचन भी आया रात पर रात थिक खुंश नहीं पिछे पिछे आ रहे हैं फिर नहीं आए अभी सुवर फिर लेकर चलेगे बाई तरह हैं को को कि घर में इस वक्त यहीं शुक्त जो है वो अकेला है लेकिन कुछ भी बताने के लिए पर पुलिस की टीमों नहीं मना किया है और इसी वेसे से अपने घर से नहाद कर निकले हैं क्या ये पुलिस की तरफ जाएंगे ये कहा जाएंगे ये पता करना बहुत जरूरी है लेकिन ये बताइए दोस्त की थोड़ा सा हमें ये जानकारी दे दीजिए कितने बज़े पुलिस यहां पर पहुंची आज सुवह तर रही हैं जो फुलिस घरकंदर ही तो उसके बाद कह आप लोग यहां पर है ये सभी लोग है ये बताइए सीमा भावी को देखने के लिए आप आते थे आप कहा है बताएंगे आप लोग तो वैलकम कर रहे थे हैं ये अब आया हूंगे बात करने के लोग त्यार नहीं है यही है जो सीमा भावी सीमा भावी करके यहां पर और विलकम करता था लेकिन आप कहाँ है वही बताएंगे पास ही खड़े हो कुछ दागर देखिए सीमा हैदर को सुभा लेकर गई थी पुलिस की टीम और इसी वज़े से उसके बाद आप यहां पर कोई नहीं है हर को तो ये सोच रहा है कि आखिस सीमा हैदर कहां चलेगी, कहां गई सीमा हैदर, ये सबसे बड़ा सवाल है, लेकिन ये यहां पर माना जा रहा है, कहा जा रहा है, कि अभी भी कई तरह के सवाल यहां पर पैदा हो रहा है, कि सीमा हैदर जब पाकिस्तान से यहां पर आई थी, तो आपसे ज्यादा कुछ ही नहीं पूछा हैं दोस का हम लोग रोजाना आपके घर आते हैं और हम रोजाना आपसे यह पूछता हैं हाला कि आप लोग परिशान होता है आज हम आखरी बार यह पूछना चाहरा है अपसे की रात को अकल शीमा को और सचिन को छे लेकर गए थी पापा को आप क्या कह रहे थे कि कब तक छोड़ेंगे कोई कोई पता ना है हमें कुछ नहीं बता है रात बर पूलिस आपके घर थी बाहर थी घर के अंदर बैठी थी क्या पाप लोग फोड़के नहीं जाएंगे पता ना किये तो बहुत जानकारी नाम हो बच्चे भी लेकर पूलिस यहां से कहा लेकर गई हालाग कि एटीयस कीटी में जाज करी है जो सामने भीड़ है उसको आप देख सकते तो तो मैंने आपको तस्वीरों में दिखा आए कि यहां पर जितने भी युवा है वो युवा जो है बात कर रहे लिए अब तयार रही है यह वही युवा है जो चार दिन पहले तक यहां पर वैलकम के लिए ख़़ए थे लेकिन अब जिस तरह से ATS की टीम है यहां पर लगातार जाज कर रही है एक बड़ा सवाल पैदा हो है और उसके पीछे की वजह है क्या है क्या वाकई में ATSI का कोई बड़ा प्लैन है या फिर वाकई में सीमा सिर्फ सचिन के प्यार के खातिर भारत माई है यह सारे सवाल इन जवाबों को तलाशने के लिए ATS की टीम है जाज कर रही है जब तक ATS की जाज पूरी नहीं हो सक सकती तब तक यह कहा रही जा सकता कि सीमा को यहां पर बेदा करार दिया जाए